हलो दोस्तों, मैं फिर हाजिर हूँ आपके सामने एक नए वीडियो लेकर और नए अन्दाज में इस वीडियो का विशे है मार्ग दर्शन के सिधान्त अर्थात, प्रिंसिपल्स ओफ गाइडन्स वो कौन-कौन से सिधान्त हैं जिसके आधार पर जो मार्ग दर्शन एक इतनी Manivamente कि एक इतनी महत्वपूुन आउधाना जो बन चुकी है उसका पूरा का पूरा ताना बाना उसकी रूप रेखा तै की गई है वो सिधान्त ही होते हैं जो किसी विशे की एक रूप रेखा यूँकर ये उसका blueprint तै करते हैं उसकी limits तै करते हैं और वो विशे उन limits के अंदर रहकर ही अपने आपको विख्षित करता है नए आयाम स्थापित करता है इसी कड़ी में जो मार्ग दरसन एक महतोपुन अधाना है उसके भी कुछ सिधान्त हैं जिसको आज हम इस वीडियो के मादम से डिसकस करेंगे चले शुरवात करते हैं इस वीडियो का विशे मार्ग दरसन के सिधान लट अस टार्ट आज का जो टोपिक है वो है मार्ग दर्शन के सिध्धान शुरुवात करते हैं जिसे मैंने पहले बताया है हमने कई बार चर्चा की है जो मार्ग दर्शन है वो एक मेत्वपूर्ण विशे बन गया है अप्लाइट साइकोलोजी का हर कदम पर हर व्यक्ति को किसी भी उम्र का व्यक्ति है उसको मार्ग दर्शन की आवसेक्ता पड़ती है जब हम इसके सिध्धान्तों की जब बात करेंगे तो यह सुभाविक है कि हम इसके परीचे की भी बात करेंगे शुरुवात करते हैं परीचे से सिधान्त एक मोलिक सत्य या प्रस्ताव होते हैं यह ध्यार रखिए यह कहते है कि मोलिक सत्य जो विश्वास या व्यवार की एक प्रणाली या तर्क की श्रंखला के लिए आधार के रूप में कारे करते हैं यहनि कि अगर आप कोई भी तर्क देते हैं या कोई विश्वास अगर आपका है किसी चीज में या आप किसी परकार का वहवार करते हैं तो वो सारी चीजें अगर हम द्यान से देखेंगे उसके गहराई में जाएंगे तो किसी ने किसी सिधान पर आधारित होती हैं असल में सिधान पर आधारित होते क्या हैं किसी भी विशे की एक दार्षनिक रूप रेखा तै करते हैं उसकी एक लिमिट तै करते हैं कि वो विशे कितनी दूर तक जा सकता है और वो कहां तक वो उसका विजन होगा क्या वो देख सकता है और विशे के अनुसंधान के जो टो पिक्स हैं वो कौन कौन से रहेंगे इत्यादी इत्यादी जिसके बीतर रहकर ही उस विशे से सम्मंदित जितने भी कारिकरम है वो तै किये जाते हैं आयोजित किये जाते हैं और उसका प्रणाम क्या होता है उसका प्रणाम ये होता है कि वो विशे अपने आप को विक्सित कर कुछ नहीं है अगर आप ध्यान देंगे देखिए जैसे आप कह रहे हैं कि जो सिधान्त है वो एक blueprint होते हैं जिस परकार से एक व्यक्ति जब जन्म लेता है तो जन्म से पहले जब conception होता है गर्वदान होता है तो जो जीन होती है वो एक blueprint तयार करती है उसी परकार से कोई भी सिधान्त कोई भी विशे बिना सिधान्त के अधूरा होता है उस विशे की limits क्या होंगी उसकी परिशिमाएं क्या होंगी ये जो तै किया जाएगा ये उसके कुछ सिधान्तों के आधार पर तै किया जाता है और वही सिधान्त उस विशे को आगे बढ़ाने में अपना पुलिस और होलिस ने सुझाया कि मार्गदर्सन है वो लगबग आठ शिद्धान्टों पर आधारित होता है। में केवल इन आठ सिदान्तों की चर्चा करूँगा जो आपके विशे से सम्मंदित हैं। सबसे पहले जो सिदान्त है होली से रोली से बताते हैं कि जो व्यक्ति की गरीमा होती है वो सर्वोचे होती है। यानि कि व्यक्ति का जो आधार है उसकी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है, सेल्फ अस्टीम है वो सबसे पहले सुप्रीम मानी गई है। आपको अगर किसी को कोई guidance program देना है, तो सबसे पहले उसको ये ध्यान रखना होगा कि उस व्यक्ति की गरीमा क्या है, यानि कि उस व्यक्ति की गरीमा का आपको पूर रूप से ध्यान देना होगा। आप किसी भी कीमत पर उसकी गरीमा का उलंगन नहीं कर सकते उस गरीमा का ध्यार रखते हुए ही कोई भी मार्दस्ण कारे करम आयोजित किया जाएगा यह द्यार रखिए यह आप याद रखिए कि किसी भी विशे या कोई भी व्यक्ति खास करके हम मार्दस्ण किसी को देते हैं तो यह द्यार रखने हों के बात होती है कि उसकी जो गरीमा है उसका में सबसे पहले द्यार रखना है उसके बाद ही हम अपने मार्दस्ण कारे करम क करते हैं अगला जो मुख्य प्रचिपल सुजा गया है वो ये है कि प्रतेक व्यक्ति अधित्य होता है यूनीक होता है मनुग्यान इसको अच्छे से मानता है मनुग्यान कहता है कि we are all unique in our traits यो तो physical traits में भी जिस प्रकार आपके fingerprints है ये सारे के सारे unique होते हैं उसी प्रकार हर व्यक्ति अधित्य होता है और मार्ग दर्सन भी उसी प्रकार उसी की सीमा में रह कर तै किया जाना चाहिए अगला प्रशिधात है मार्ग दर्सन की जो मुखे दिल्चस्पी होती है वो होती है वेक्ति और उसका सामाजिक महोल यानि कि अगर किसी के लिए मार्ग दर्सन तै करते है कि कोई न कोई मार्ग दर्सन कारे करम उसके लिए तै किया जाएगा तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो वेक्ति है वो और उसका सामाजिक महोल कैसा है उसी की लिमिट्स में रहकर परिशिमाओं में रहकर ही हमें उस व्यक्ति के लिए मार्ग दर्शन का कारेकरम आयोजित करना होगा तै करना होगा हमें बदलाओं भी अगर करने की जूरुत पड़ती है तो वो भी उन सामाजिक सिमाओं के बीच समाजिक सीमाओं के तहत ही हमें मांग दर्शन का जो कारिक्रम है उसमें बदलाव करना होगा अग्ला दोसी दाथ है व्यक्ति का द्रश्टि कोड़ और उसकी व्यक्ति का धारणाई है कि उसका वी पॉइंट क्या है और वो किसी जो पर वो बिलीफ करता है ये दोनों की दोनों चीजे मांग दर्शन का आधार तै करती है क्योंकि जो व्यक्ति कारे करता है वो अपने द्रश्टि कोड़ और व्यक्ति के धाड़ाओं के आधार परियुकारे करता है उनसे भाहर जाकर वो कारे नहीं करता है कोई अक्टिविटी वो नहीं करता है तो इसलिए ये भी एक important point होता है कि उसका दृस्टिकोन क्या है यानि उसका viewpoint क्या है और उसकी beliefs क्या है तो next से दानत है व्यक्ति आम तोर पर अपने कथित स्वय को बेतर करने के लिए करे करता है ये बात तो तैह है कि जब भी हम कोई भी activity करते है कोई वैवार करते है तो उसका कहीं न कहीं उसके background में एक मुद्दा छिपा होता है कि मैं जो self है मेरा अपना उसको और enhance करना, improve करना जब कोई वैक्ति अपने self के improvement के लिए काम करता है तो mark दर्शन देते वक्त, guidance देते वक्त इस चीज़ पर पूर रूप से हमें focus करना चाहिए और focus करना ही होगा कि उसके swim को भी हमें अपने दर्श्टी कोण में लेना होगा तब ही हम किसी के लिए मार्ग दर्शन का कारिकरम ते कर सकते है अगला से दानता है व्यक्ति के पास शीकने की जन्म जात समता होती है यह बहुती wonderful आश्रजनेक बात है कि जब हम मा के गर्ब से जन्म लेते हैं इस संसार में जब आते हैं तो हम माता से एक गिफ्ट उपार मिलेकर आते हैं वो होती है शीकने की समता हम शीकने की समता के साथ तो आ जाते हैं लेकिन जब हमारे सामने इस दुनिया के अंदर बहुत सरे विकल्प होते हैं उन विकल्पों को चुनने में हमें एक मार्ग दर्शक की आउसक्ता पढ़ती है तो दोस्तों यहीं पर मैं बताना चाहता हूँ कि जो मार्ग दर्शन है देते वक्त यानि किसी को guidance का program देते वक्त यह ध्यान में रखना होगा कि उसके अंदर शिश्किने की समता है और उसको जो विकल्प है उसके चुनने में हमें मदद करनी होगी जिसके आदार पर वो अपनी आतम दिश्या तै करने के में सक्षम हो सकता है अगला सी दहांत हम बात करेंगे डिस्कॉस करेंगे आपको बीच बीच में अगर कोई समझ नहीं आ रहा है तो आप मुझे पूछ सकते हैं यह वन वे कम्मिनिकेशन नहीं है आप भी मुझे प्रसंद पूछ सकते हैं और मैं प्रसंदों का जवाब दूँगा बताएए समझ में आ रहा है येस वेरे गुड यही मुझा स्था सी आप से देखिए वेक्ति प्रसंद दो कान से नहीं पूछता है या तो उसको सब कुछ आता है या कुछ नहीं आता है तो इस केटेगरी में आप बताईए क्या समझ में रहा है आपको जी थैंक्यू बहुत बढ़िया अगरा सी तान तब डिसक्स करते हैं वेक्ति को बच्पन से लेकर वैसक्ता तक दिनंतर मार्दर्शन की आउसक्ता होती है अर्थात यह एक सतत प्रक्रिया है दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखनेओं के बात यह है कि जन्म से लेकर पंच तत्तों में विलीन होने तक हर कदम पर हमें मार्दर्शन की आउसक्ता पड़ती है चाहे वो मार्दर्शन हम सुम अपने आपको देते हूं या किसी अक्सपोर्ट से गाइडन्स हम लेते हूं मार्दर्शन की आउसक्ता तो जीवन की हर कदम पर पड़ती है क्योंकि जिन्दगी हर कदम पर चुनोतियां आपको प्रदान करती है जब ये बात तै है कि निरंतर हमें मागदर्शन की आउसकता पड़ती है तो भी एक मैतोपूर्ट से दाथ बन जाता है कि मागदर्शन तै करते वक्त इस बात को भी ध्यान में रखिया जाना चाहिए यानि कि मागदर्शन इनी सिमाओं के बीच रहकर ही तै किया जाना चाहिए और अंतिम सिद्धात है जीवन में प्रतेग वक्ति को किसीने किसी मोड पर सक्षम पेशेवर वक्ति द्वारा दी गई जानकारी और व्यक्तिकत सायता की आउसक्ता पढ़ती है यह मैं डिसकस आफ के साथ कर चुका हूँ और थोड़ा से इसको में डेटेल में बात करते है कि जो हर मोड आता है जीवन का कहीं ना कहीं हर व्यक्ति को किसीने किसी expert guidance की आफसकता पढ़ती है क्योंकि इस जीवन में गुरुवत्ता मराय रखने के लिए वातावन के साथ तालमिल मराय रखने के लिए समाज के साथ तालमिल मराय रखने के लिए हमें हर जगए expert guidance की आफसकता पढ़ती है क्योंकि हम संपूर नहीं हो सकते जब ये धाणा आपकी है कि हम संपूर नहीं हो सकते और हमें guidance की आवसकता पड़ती है तो guidance का program तै करते वक्त इस चीज की बहुत ही ज़्यादा जरूरत है कि इस सिधान को ध्यान में रखना बहुत जरूरी है इवन जो पेशेवर वक्ती है जो expert guide है उसको भी किसे ने किसी mode पर guidance की आवसकता जरूर पड़ती है तो dear friends आज का जो हमारा विशे था ये था मारदर्शन के सिधान और ये मेरे references है संदर्ब जहासे मैंने लिया है आप इसको cross check कर सकते हैं और जो अगले वीडियो जो हमारा होगा वो होगा मारदर्शन के प्रकार यानि types of guidance तब तक के लिए आप इंजार कीजिए मेरे नए वीडियो का एक नए अंदाज में इस वीडियो में अगर आपको कोई कमी दिखाई देती है तो आप मेरी email है वर्मा सुजीत at the rate of yahoo.com पर आप मुझे बेश सकते हैं मेरे comment box में भी आप लिख सकते हैं ताकि मैं आने वाले वीडियो में अपने आप में उजार कर सकूँ दोस्तों और अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप अपने दोस्तों के साथ सेर किजी और इसमें कुछ कमी लगती है तो मेरे साथ सेर किजी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद